राजधानी भोपाल के सफ़ाई कर्मियों ने सोमवार को अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू कर दी। इससे शहर के कई इलाकों से कचरा नहीं उठा। सुबह 11 बजे आरिफ नगर में सैकड़ों कर्मचारी इकट्ठा हो गए और नारेबाजी करने लगे। हड़ताल से इमरजेंसी सेवा, जल प्रदाय और फायर को दूर रखा गया है। हालाँकि जो संगठन हड़ताल में शामिल नहीं है, वे काम पर कर रहे हैं। हड़ताल के बाद निगम के अफसर और जनप्रतिनिधि भी चर्चा करने में लगे हुए हैं। बता दें कि छह सूत्री मांगों को लेकर कर्मचारियों ने कड़ा रुख अख्तियार किया है। इसे लेकर चार दिन पहले 12 कर्मचारी संगठनों ने एकजुटता दिखाई और निगम दफ्तर का घेराव भी कर दिया था। पहली बार सैकड़ों कर्मचारी तीन घंटे तक धरने पर बैठे रहे। कर्मचारियों ने चेतावनी दी थी कि यदि उनकी मांगें नहीं मानी गईं तो वे 12 दिसंबर से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएँगे। इससे पानी, सफ़ाई, फायर समेत आम जनों से जुड़ी सेवाएँ ध्वस्त हो जाएँगी। कर्मचारियों की चेतावनी के बाद अफसर और जनप्रतिनिधियों ने संगठन के पदाधिकारियों से मुलाकात की। कुछ संगठन आंदोलन से पीछे हट गए तो कई संगठन अभी भी मैदान में डटे हुए हैं।